आपको पता है ना आपकी 21st से एक्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं, 21st का मंडे से, पीटा मैं आपको बता तो कीट्स की जो ये मंडे से की इसमें आपका मैंस का पहला टेस्ट है वो रिटरन टेस्ट है, तो वो नीलम मैं आपको देंगी टेस्ट और आप करोगें तो नीलम मैम आपको रिटन बोर्ग की एक रिवीजन वीडियो भेजेंगी आपने उसको ध्यान से देखना है और आल दे पेस्ट आपने बहुत अच्छा अच्छा टेस्ट करना है ओके बिटा लेकिन मैं आपको आज picture book में four topics करवाने जा रही हूँ बिटा मैं क्यों picture book ले रही हूँ क्योंकि picture book में हमारे topics बहुत जाता है ठीक है अगर हम four four करके करेंगे न तो इस week में हमारे topics cover हो जाएंगे और फिर एक दिल हम पूरा इसका revision करेंगे तो इससे क्या होगा आपके picture book में भी जो इतने topics हैं उसकी भी preparation होती रहेगी और साथ में एक जो वीडियो आपको नीलम मैं भेजेंगी जो आपके written test की है तो आप उसकी भी तयारी करोगे तो आप exam के लिए अच्छे से prepare होना और अपनी ममा के साथ बैठके अच्छे से अपनी preparation करना तो आज हम क्या करने वाले हैं तो आपकी जो ये picture book है न इस picture book में से आज हम पहला topic ले रहे हैं parts of body का किसका बैठा parts of body अब body parts क्या होते हैं बाठ देखो जैसे हमारी body है बाठी है न यह हम खड़े हैं हमारी body है इसमें eyes है nose है head है hands है teeth है یہ सब क्या है हमारे बीटा बाठ किसके part है हमारी body के पारठ किसके हमारी body की part है अगर मैं आपको बताऊँगी कि आप parts of body सुनाओ तो मैं आपको एक picture दिखाऊँगी आप मुझे बताऊँगी कि ये body part कौन सा है और ऐसे ही बिटा आपका जिब auran test होगा न तो मैं आपको आपकी book में से कुछ pictures दिखाऊँगी आप मुझे जल्दी से उसको उस picture को recognize करोगे और मुझे बताऊँगे कि ये picture किसकी है ठीक है बेटा तो अभी हम क्या कर रहे हैं सबसे पहले parts of body ठीक है बेटा तो आप सबसे पहली picture देखो picture दिख रही है आपको ये किसीज की picture है बेटा ये क्या है हमारा nose क्या है बेटा nose देखो ये मैम का nose है न ऐसे ही आपका भी nose है तो इसको क्या बोलते है बेटा nose क्या बोलते है nose ये क्या है बेटा nose ये किस काम आता है smell करने की काम आता है क्या करने की काम आता है smell हम लोग smell कर सकते हैं कि क्या अच्छी खुश्बू आ रही है या बहुत गंदी सी स्मेल आ रही है ठीक है बिटा तो नोस किसका माता है स्मेल कर देगे ओके बिटा अब इसकी बाद देखो ये क्या है बिटा आई इसको बोलते हैं आई है न ये क्या है हमारी आई इस से हम क्या देखते हैं I watch हम किस से देख सकते हैं अपनी आई से ओके तो ये आई क्या है हमारी सी करने के काम आती है दिखाई देखने के काम आती है ओके बिटा इसके बाद हमारी नेक्स पिक्चर क्या है बिटा लिप्स ये क्या है बिटा लिप्स इसको क्या कि आप होते हैं लिप्स क्या है यह लिप्स करने कि यह मतलब सुनने की काम आप मुझे अभी सुन रहे हो ना तो किस से सुन रहे हो अपने यह से यह क्या है पैटा year इसके बाद नीक्स क्या है पिक्चर यह प्रणे किसकं अपना फूट को वाइत करने के हम लोग अपना फूट कालतेए न ह蒂पने टीज से तय क्या है पिक्चर वॉके इसके वारे next picture क्या है legs की किस चीज़ की picture है बिटा legs हम लोग legs से क्या करते है walk करते है run करते है करते है legs से यह क्या है बिटा legs ओके इसके बाद मारी next picture किस चीज़ की है बिटा hand की यह क्या है बिटा hand hand किस काम आता है बिटा hold करने की hold means पकडने की देखा, मैंने ये book इसमें पकड़ी हो ये hand में, hand में पकड़ी हो ये book, तो ये क्या है? Hold करने की, hand. Okay, पीटा, इसके बाद next picture, किसी की है, पीटा? Food की. हम लोग stand होते हैं न, नशे खड़े होते हैं, तो किसी है,лоo to vao, food की help से, चलते भी हम food की help से हैं है न तो यह क्या है पिटा हमारा food क्या है बच्चे food इसकी बाद हमारे next picture किसी इसकी है पिटा tongue की किसी इसकी picture है tongue की तो जो यह tongue है न बेटा tongue ये tongue किस काम आती है पिटा टेस्ट करने की food को test करने की काम आती है ओके विटा इसके बाद यह क्या है विटा हमारी arm, क्या है यह arm बाजु है ला ही है हमारी इसको बोलते हैं विटा arm क्या है विटा यह हमारी arm, okay arm तो यह थे हमारे body parts विटा ऐसे ही जब exam होगा आपका test होगा तो मैं आपको तो एक पिक्चर दिखाऊंगे, आप मुझे बताओगे, ये कौन सा बॉडी पार्ट है, ओके बिटा, मैं कोई भी पिक्चर पूछ सकती है, ओके, तो आप मुझे बताओगे, ओके, अब हमारा ये था, पार्ट सो बॉडी, इसके बार नेक्स टॉपिक है, बिटा, फूड का, किसका टॉपिक है, फूड, फूड क्या होता है, बिटा, हमारा, जो फूड हम जो खाना खाते है, हमें क्या खा रहे हैं, उस फूड का नेम भी तो होता है, ना, होता है ना, उस फूड का नेम, तो आज हम क्या करेंगे food items के name लाग करेंगे ओके बिटा तो देखो हमारा first food item क्या है बिटा cake cake तो आपको बहुत पसंद है खाते हो ना आप cake इसको क्या बोलते है बिटा cake next क्या है बिटा किसकी picture है ये burger की किसकी picture है burger की किसकी पिक्चर है बिटा बर्कर इसकी बाद नेक्स पिक्चर किसी इसकी है बिटा वेजी टेबल्स किसकी पिक्चर है बिटा वेजी टेबल्स की किसकी पिक्चर है बिटा वेजी टेबल्स नेक्स किसकी पिक्चर है बिटा इसको बोलते है चिकन क्या बोलते है पिटा, चिकन, क्या बोलते है इसको, चिकन, और ये क्या है पिटा, नट्स, क्या है ये, नट्स, नट्स जो होते हैं, बहुत बेनिफीशर होते हैं, अमारी बॉड़ी के लिए, नट्स खाने चाहिए, ओके पिटा, ये क्या है पिटा, राइस, क्या है ये, रा कौन, कौन, जिसको मक्का बोलते हो, मक्की बोलते हो, बोलते हो ना, ये किसकी पिक्चर है, कौन की, ये किसकी पिक्चर है, एग, क्या है ये, एग, और ये किसकी पिक्चर है, चीज, किसकी पिक्चर है, ये, चीज की, ओके, और ये किसकी पिक्चर है, बिस्केट, ये किसकी biscuit और ये क्या है बिटा? milk ये food item में नहीं आता है ये drink item में आता है milk तो हम लोग पीते हैं ना तो इसको छोड़ दो और ये किसकी picture है बिटा? चपाती ये किसकी picture है बिटा? चपाती आप चपाती खाते हो ना आपको ममा ρोटी बना के देती है रोटी को बोलते हैं पेटा चपाती ओके ये किसकी पिक्चर है यम्मी यम्मी आइस्क्रीम किसकी पिक्चर है ये आइस्क्रीम ओके तो ये थी हमारी पेटा food items और इसके बाद हमने अभी तद क्या किया parts of body और food items इसकी बाद जे उमारा third topic है वो क्या है बिटा, my family, क्या है बिटा, my family, अब देखो, family क्या होती है, हम लोग क्या करते है, एक घर में रहते हैं, घर में बहुत सारे लोग रहते हैं, ममा, पापा, दादा, दादी, चाचु, कजन्स, बहुत सारे लोग रहते हैं, तो यह सब क्या होती है, हमारी family के members होते है जो हम सर मिलकर रहते हैं तो हम एक फैमिली में रहते हैं, फैमिली मतलब एक परिवार में रहते हैं, ओके पिटा, तो मैं आपको बता रहती हूँ, यह जो पिक्चर बनी हुई है, यह किसकी पिक्चर बनी हुई है, पिटा, ग्राइन फादर की, इसके नीचे क्या लिखा होते हैं हमारे दादा जी तो दादा जी को हम क्या बोलेंगे ग्रैंड फादर दादा जी को क्या बोलेंगे हम ग्रैंड फादर ओके और ये दादी जी की पिक्चर बनी हुई है तो क्या लिख्था हुआ ये ग्रैंड मदर दादी जी को क्या बोलते है बेटा ग्रैंड मदर ध इसकी विक्चर बनी है यह father की. तो father कौन होते है हमारे papa? कौन होते है हमारे papa? Father, Papa, Grandfather, दादाजी. ऐसे हमारी फादाल हमारी ममा की है. तो ममा को क्या बोलते है? Mother. क्या बोलते है बिटा? Mother. Mother, Mamma, Grandmother, दादी. Okay? तो क्या जैलाल हुआ हमें अभी? Father, अब देखो नेक्स पिक्चर किसकी है ये अंकल की चाचु होते हैं ना हमारे घर में तो चाचु को क्या बोलते हैं अंकल क्या बोलते है बेटा अंकल और नेक्स किसकी पिक्चर है बेटा आंट की किसकी पिक्चर है आंट की जो चाची होती है उनको हम लोग आंटी बोल भी देते हैं न तो आंट जो होती है वो हमारी चाची होती है और ये किसकी पिक्चर है बेटा हमारे घर पर कई बर क्या होता है किसी के घर में सिस्टर होती है बहन होती है या किसी घर में ब्रदर होता है तो जब बेहन होती है छोटी या बड़ी तो उसको बोलते है sister और जब भाई होता है छोटा या बड़ा तो उसको बोलते है brother भाई के लिए brother, बेहन के लिए sister ओके बेटा, clear, तो अभी हमने कौन सा टॉपिक किया, my family इसके बाद जो हम टॉपिक करने जा रहे है वो है बेटा, clothes का कौन सा टॉपिक है बेटा, clothes का कौन सा टॉपिक है, clothes का तो clothes में क्या होता है, बटे, clothes क्या होता है, कपडे, जो हम लोग पहनते है उनको बोलते है clothes, अब हम लोग क्या-क्या पहनते है अब मैंने टी-शब्र शूर्ट कैसे होती बागे से बटन होती है जो आपके पापा पहनते है ठीक है, अगर आपको नहीं समझ आए, तो अपने पापा को बोलो, मुझे shirt दिखाए, फिर वो आपको पता चल दाएगा किसको हम shirt बोलते हैं, यह क्या है बेटा, shirt, ओके, इसको बोलते हैं बेटा, trousers, क्या बोलते हैं बेटा, trouser, जो पापा पैन पैनते हैं न नीचे shirt के, तो उसको बोलते हैं, trousers, clear, next picture हमारी तिस्चिस की है बेटा, इसको बोलते हैं, jersey, jersey हम लोग सर्दियों में पैनते हैं, winter season में पैनते हैं, jersey, ओके, जो हमारी ठंग को रोपता है, ऐसे ही हम लोग winter season में और क्या पैनते हैं, sweater, क्या पैनते हैं बेटा, sweater, तो हमने अभी तब क्या क् किया shirt, trouser, jersey, sweater. Next क्या है वेस्ट. इसको बोलते हैं 비ynchronous, इसको बोलते हैं वेस्ट. इसको बोलते हैं t-shirt, यह आगे से बंद होती है, ठीक है तो जो उपन होती है वो något shirt होती है और जो बंद होती है उसको बोलते है टी-shirt. और इसकी बार नेक्स किसकी पिक्चर है पिटा, जैकेट, किसकी पिक्चर है पिटा, जैकेट की, इसको बोलते है जैकेट और ये किसकी पिक्चर है? skirt किसकी पिक्चर है ये? skirt की girls पहनती है ना skirt या आप लोग uniform में skirt पहन के आते हो ना तो इसको बोलते है skirt ये किसकी पिक्चर है बिटा? sari की क्या बोलते है इसको sari mamma पहनती है ना किसी-किसी के घर में है ना? तो इसको बोलते है सारी, क्या बोलते है सारी इसके बार next picture कौन सी है बिटा, jeans इसको बोलते है बिटा, jeans आप girls भी पहनती है, boys भी पहनते है तो ये क्या बोलते है बिटा, इसको jeans और ये कौन सी picture है बिटा, coat क्या बोलते है इसको coat इसको क्या बोलते हैं बिटा कोड़ और यह next picture फिक्टर जो हैं हमारी last इसको बोलते हैं कुर्टा पैजामा ौपा पहलते हैं ना कि इसको बोलते हैं कुर्टा पैजामा तो अभी हमने क्या किया यह क्लोउज्ड आज हमने कितने topics किये बेटा four topics, कौन-कौन से parts of body सबसे पहले हमने parts of body किया उसके बाद हमने food items किया उसके बाद हमने my family किया फिर हमने clothes किया ओके बेटा, तो आपने यह अच्छे से learn करना है ओके बेटा, ओके, bye bye take care